Good evening students, God bless you all. और मैं जो पढ़ा रहा हूँ आपको financial statement of sole proprietor without adjustment, इसको हम फाइनल अकाउंट भी बोलते हैं। इसके दो पार्ट्स मैंने यूट्यूब पे अपलोड कर रखे हैं, जिन स्टूडेंट्स ने नहीं देखी है प्लीज़ जाके पहले वो वाली वीडियो देखिए जिसमें मैंने trading account को बनाना सिखाया। तो आज हमारा नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ते हैं, डे थ्री है हमारा। और बेटा जो ऑनलाइन व्यूअर्स हैं जो इस टाइम वीडियो देख रहे हैं, तो आप बेटा मेरे साथ शुरू से जुड़े रहो, आपको इस चैप्टर में कहीं भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि बहुत से बच्चे इस चैप्टर में बहुत कंफ्यूज होते हैं। आपको लगता है कि स्टार्टिंग में तो बड़ा चैप्टर बड़ा आसान सा लगता है, आगे जाके थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है जब इसमें एडजस्टमेंट्स आती हैं। तो थोड़ा सा बेसिक स्टार्टिंग से क्लियर रखें, हर वीडियो को देखें, सीक्वेंस में देखें, तो ज़्यादा अच्छा क्लियर होगा और आपको कहीं भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, मेरा वादा है। तो आज जो मैं आपको पढ़ाऊंगा वो कराऊंगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। ये तो सीख लिया था हमने trading account में क्या क्या चीज़ें आती हैं। trading account में मैंने बताया था आपको परचेज से रिलेटेड खर्चे आते हैं, प्रोडक्शन से और मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड खर्चे आते हैं। बाकी जितने भी खर्चे होते हैं वो इनडायरेक्ट कॉस्ट होती है हमारी, वो सारी की सारी प्रॉफिट एंड लॉस में आती है। क्या पे आती है? Profit and loss account. इसके लिए बनाते हैं हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। इसका एक फॉर्मेट बता रहा हूं मैं आपको और इसी को समझाते हैं। ये इसके बाद बनाते हैं, trading account के बाद हम बनाते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। अब आपको एक चीज समझने आएगी, ये जो ये वाली साइड साइड होती है ये क्रेडिट साइड होती है, ये वाली साइड जो होती है वो डेबिट साइड होती है। ये वाली साइड को हम इनकम बोलते हैं। क्या बोलेंगे हम इसको? यानी कि जितनी भी इनकम है वो क्रेडिट साइड में आएंगी और जितने भी खर्चे हैं हमारे वो सब डेबिट साइड में आते हैं। अब जो
ये लिखा हुआ दिख रहा है, मतलब लाइन
इधरली इधरली तो इधरली वाली साइड क्या नहीं दिख रही तेरे को?
मतलब लाइन ये वाली जो ये नहीं, ये भी पूरी दिख रही है ऊपर की।
जे वाली लाइन ना दिखाई दे रही, जे ऊपर वाली ना दिख रही, जे से क्या लेना देना यार, उन्हें कोई प्रॉब्लम ना है। ऑनलाइन भी सारे एक्सपर्ट हैं, कहीं ना प्रॉब्लम आ रही ना, सब समझदार हैं। जो इस टाइम में वीडियो देख रहा है वो पढ़ने वाला ही बच्चा है ना, पढ़ने वाले वीडियो थोड़े देखते हैं, वो तो इंस्टाग्राम देखते हैं बेटा, उनका करियर इंस्टाग्राम पे बनता है, है ना। आप गलत बोल रहे हैं। अन्वेष शॉर्ट जो है, अच्छा अच्छा मिस छाया बोल रही हैं, ये इनको स्कूल की तरफ से बेस्ट स्टूडेंट्स का अवार्ड भी मिला है।
इन्होंने तीनों सब्जेक्ट्स में महारथी हासिल की है, अकाउंट, बीएसटी, इकोनॉमिक्स, तीनों सब्जेक्ट्स में इन्होंने बहुत बढ़िया मार्क्स स्कोर किए हैं। अभी इनके टर्म टू के एग्जाम हुए थे, ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी मार्क्स इन लोगों ने स्कोर किए हैं। एक छोटी सी क्लैप हो जाए मिस्टर अमित के लिए और छाया के लिए। जो ऑनलाइन व्यूअर्स हैं आप भी एक छोटी सी क्लैप जरूर बजाना, ये मेरे बहुत टैलेंटेड स्टूडेंट्स हैं और मैं सोचता हूँ कि आप भी ये वीडियो देख रहे हैं तो आप भी अच्छे मार्क्स स्कोर करें। ठीक, इसी बीच में सीएम साहब मुस्कुराते हुए हमारे नीतीश जी, भले इस बार चुनाव हार जाएं लेकिन भाई साहब अकाउंट से मार्क्स पूरे लाएंगे, वादा है इनका। एक तरफ बिहार की सीट और एक तरफ अकाउंट्स के मार्क्स, तो इन्होंने अकाउंट्स के मार्क्स को सुना है, बिहार की सीट तो फिर कवर कर लेंगे, तो अकाउंट्स के मार्क्स कवर करने हैं। और ये बड़ी बैलेंस शीट वाला खेल है, यही चीज़ें सिखाऊंगा मैं आपको, तो जरा ध्यान दें, पढ़ा भी देते हैं। एक तरफ मैंने आपको बताया, देखो कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है क्या आता है, बहुत से कंफ्यूजन आते हैं, बहुत सारी आइटम्स आती हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे कंफ्यूजन कहाँ क्रिएट हो रहा है कि सर कौन सी आइटम्स आती हैं, तो इनकम क्या क्या होती है वो सब क्रेडिट साइड में आएंगी और एक्सपेंसेस क्या क्या होते हैं वो सब डेबिट साइड में आएंगे। इनकम साइड के लिए आपको लिखना पड़ेगा कि जो ग्रॉस प्रॉफिट आया था trading account से, जो ग्रॉस प्रॉफिट आया था टू में, अब उसको यहां शिफ्ट करेंगे by gross profit brought down. और क्रेडिट साइड में दो चार इनकम ही होती है जिसके आगे रिसीव वर्ड लिखा होता है। क्या लिखा होता है? अब रिसीव वर्ड क्या होता है? जैसे interest receive, rent receive, commission receive, और क्या आता है बताओ? डिस्काउंट रिसीव। वही तो होती है इनकम। तो इनकम तो गिनती की होती है, खर्चों की लिस्ट तो बड़ी होती है।
Sir bad debts
बिल्कुल आ सकता है वो इनकम है हमारी। जब बैड डेब्ट्स हुआ था तो लॉस था, अब वो बैड डेब्ट्स रिकवर्ड हो रहा है तो वो इनकम है। और बताओ, बैड डेब्ट्स रिकवर्ड। चलिए और बताओ, interest on investment, interest receive में ही आ गया। ये इंटरेस्ट रिसीव क्या है? इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट मान लो उसे, ठीक है, या बैंक में जो आपने एफडी कराई है उस पर इंटरेस्ट मिल रहा है। और बताओ क्या क्या आ सकता है। देखो यहाँ पे देखो किताब में देखते हैं, TS Grewal में इसका फॉर्मेट दिया है और जो मैं फॉर्मेट अभी यहाँ पे भी आपको वीडियो में दिखाऊंगा। फिलहाल यहाँ पे देखें, रेंट दे रखा है, डिस्काउंट दे रखा है, commission, interest receive, bad debts recovered, income from investment, miscellaneous income. Sir ये मिसलेनियस इनकम क्या होती है? ऐसी इनकम जिसका हम सेपरेट हेड नहीं बनाते, चुटपुल्ले होते हैं ये हमारे, चुटपुल्ले समझते हो?
हमारी ये देहाती लैंग्वेज में बोल देते हैं छुटपुल्ले, यानी कि जैसे आपने ऑर्गेनाइजेशन में बीस रुपए की रद्दी बेच दी, अब रद्दी बेचने का अकाउंट कहाँ बनाओगे, रद्दी अकाउंट कहाँ बनाओगे, ठीक है ना। तो कुछ ऐसे भी होते हैं जो हमारे छोटे छोटे इनकम होती हैं, है ना, उस इनकम को कहते हैं मिसलिनियस इनकम। दस दस बीस बीस पचास सौ सौ रुपए वाली इनकम को इकट्ठा क्लब किया, उसे बना दिया मिसलिनियस इनकम, ठीक है, आ गया। पर इनकम कोई भी होगी, रिसीव होगी। इसी बीच में देवी माँ लक्ष्मी जी बात करते हुए, बेटा बताएं कुछ कंफ्यूजन है तो मेरे से बात करें। मनप्रीत जी से बात कर रहे हैं डायरेक्ट, बिल्कुल हाई कोर्ट पे, इसे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। वाह मनप्रीत जी कहाँ समझ में नहीं आ रहा आप बताएं, तो आप मेरे से पूछो। हमारी हैंड राइटिंग पता है गिनीज बुक वर्ल्ड के लिए गई है। अरे थोड़ा सा बेटा राइटिंग को ना देखो, दिमाग देखो, बताओ कहाँ समझ में नहीं आया। Interest receive, rent receive, commission receive, discount receive, bad debts recovered, recovered ही हो रहे, रिसीव ही हो रहे, साफ साफ लिखें, समझ में नहीं आ रहे, दिख रेला है तो बिड़ू अगला पे डेबिट में आ जाते हैं। फाइनली सन्नी हिंदुस्तानी ने पास कर दिया। तो ये सब क्रॉस क्रॉस कर दो, क्रॉस क्रॉस का मतलब है ये अमाउंट है सारी। मनसा देवी जी समझ में आ गया? मनप्रीत मनसा देवी, जय मनसा मनसा देवी। <clears throat> अब अगर आपके क्वेश्चन में लॉस होता तो कहां था, यहां लिखते to gross loss brought down. लेकिन एक मयान में दो तलवारें नहीं होती, या तो ग्रॉस प्रॉफिट होगा या ग्रॉस लॉस होगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। अब जो भी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस कौन से होते हैं, जिनका प्रोडक्शन से कोई लेना देना नहीं है। ये तीन तरह के खर्चे होते हैं। एक होता है ऑफिस एक्सपेंसेस, जितने भी हमारे ऑफिस के खर्चे हैं कौन कौन से होते हैं सर? सैलरी क्या है बताओ, ऑफिस का खर्चा है। कई बार सैलरी एंड वेजेस लिखा होगा, ये भी इनडायरेक्ट माना जाता है। लेकिन अगर क्वेश्चन में वेजेस एंड सैलरी है तो वो ट्रेडिंग का पार्ट माना जाता है, वो प्रोडक्शन से रिलेटेड होता है। सर ऐसे क्या है कि वेजेस से सैलरी का मतलब होता है जहां पे क्या है वेजेस ज्यादा दी गई है और सैलरी कम दी गई है। जैसे एक सुपरवाइजर है, वो फैक्ट्री में भी काम कर रहा है और ऑफिस में भी काम कर रहा है, उसे क्या मिल रही है, वेजेस भी मिल रही है और सैलरी भी मिल रही है। ज्यादा टाइम वो कहाँ गुजारता है, अगर ऑफिस में गुजार रहा है तो सैलरी वेजेस हो जाएगा, और अगर वो प्लांट में दे रहा है तो क्या हो जाएगा, वेजेस एंड सैलरी। ऑफिस का रेंट, ठीक है, ऑफिस रेंट हो गया, ऑफिस के खर्चे हो गए, वो भी इसमें ही आ गए। ऑफिस स्टेशनरी हो गया।
ऑडिट फीस हो गया। सर ये समझ में नहीं आया सर ऑडिट फीस क्या होता है? जो चार्टर्ड अकाउंटेंट का नाम सुना होगा कॉमर्स में आप लोगों ने, सीए जब हमारे यहाँ ऑडिट करता है, मतलब हमारे Accounts को चेक करता है, तो उसको दी जाने वाली जो रेम्यूनरेशन है उसे कहते हैं ऑडिट फीस। क्या बोलते हैं उसे? ऑडिट फीस। समझ में आ गया यहाँ तक? ऐसी पोस्टेज, ऑफिस की जो डाक होती है, पोस्टेज एंड टेलीग्राम या पोस्टेज एक्सपेंसेस, कुरियर एक्सपेंसेस, सब इसी में ही आते हैं। क्लियर है? अब देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, सैलरी, रेंट, ऑफिस का रेंट कहो या रेंट को, डेप्रिसिएशन बेटा खर्चा है, ये लॉस हो गया एक तरह से हमारा, ये भी प्रॉफिट एंड लॉस का पार्ट है। अभी आएगा बेटा, अभी तो मैं थोड़े बहुत बता रहा हूँ, ठीक है। Salary, rent, printing, stationery, postage, telephone, insurance, insurance भी आ गया इसमें। और देखो इसमें क्या खर्चा दिया हुआ है, बिजनेस प्रमोशन के खर्चे, ये हो गया एडवर्टीजमेंट, एडवर्टाइजमेंट हो गया, और रिपेयर भी इसमें ही आ गया, रिपेयर एंड मेंटेनेंस के नाम से जाना जाता है इसको। इंटरेस्ट, अब ये जो, जो ये जो रिसीव किया ना, इन्हें पेड भी कर सकते हो आप, हम पेड भी तो करते हैं, जैसे कमीशन पेड, फिर डिस्काउंट अलाउड, फिर रेंट पेड, ठीक है। ऐसी बैड डेब्ट्स आते हैं, जो भी लॉस है वो भी यहीं आएगा, ठीक है। तो बेसिकली इसमें कौन कौन से खर्चे आते हैं, नॉन प्रोडक्टिव एक्सपेंसेस या लॉस, जितने भी हमारे बिजनेस में लॉस हुए हैं सब के सब हमारे क्या जाएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में आते हैं। Electricity expenses, loss by theft, commission, advertisement, freight outward, freight outward, carriage outward, जो वहां पे थे ना, जो आपको आ रहे थे कैरिज इनवर्ड तो ट्रेडिंग में आएगा, लेकिन अगर आउटवर्ड है यहां आ जाएगा ऐसी फ्रेट आउटवर्ड, ठीक है। ये सब खर्चे यहाँ पे आ जाएंगे। अब आपका देखना है कि अगर क्रेडिट साइड ज्यादा है तो इनकम और डेबिट साइड ज्यादा है तो क्या जाएगा, लॉस, ठीक है। ऐसी जब आप क्वेश्चंस करोगे तो बहुत सारी आइटम्स आएंगी, तो वहां पे आपको समझना है। इसमें देखो आपको फॉर्मेट में ऐसा कोई वर्ड जो आपको नहीं समझ में आया तो मैं समझा देता हूं, है कोई ऐसा चीज जो समझ में ना आई हो? अब क्या करेंगे, टोटल करेंगे। अगर एक साइड ज्यादा है, इधर वाली साइड ज्यादा है तो क्या आ जाएगा, प्रॉफिट, तो इसे कहेंगे टू नेट प्रॉफिट। क्या कहेंगे इसे? नेट प्रॉफिट, ठीक है। और अगर ये वाली साइड ज्यादा है तो बाय नेट लॉस। तो अब यहाँ पे हम इसको नेट लॉस लिख सकते हैं। लेकिन ये दोनों चीजें नहीं आती है, ध्यान रखना है, या तो प्रॉफिट आएगा या फिर क्या आएगा, लॉस। और कोई प्रॉब्लम इस फॉर्मेट में कोई समस्या नहीं है। अब एक क्वेश्चन करा देते हैं TS Grewal का, जो आपको ज्यादा अच्छा समझा देगा। और जो ऑनलाइन व्यूअर्स हैं बेटा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए वीडियो को पॉज करके। हाँ ओके, तो एक क्वेश्चन कराते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 TS Grewal का, profit and loss account for the year ending, अच्छा 31 मार्च, ओ वाओ, हमें तो पता ही नहीं था। आप सीएम साहब को उनके नाम लेके पुकार रहे हैं, कैसी बात है, गलत बात है बेटा। वैसे आप कह सकते हैं क्योंकि आप होनहार छात्र हो, ठीक है। अब यहाँ देखें, सबसे पहले दिया हुआ है इसने क्वेश्चन में, the from the prepare the profit and loss account Gurman for the year ending 31 मार्च 2023, और नीचे दिया हुआ है the gross profit was 25% on से 45% ऑन सेल्स विच अमाउंट 6,50,000। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था इधर की तरफ क्या आएगा, बाय ग्रॉस प्रॉफिट, और वो कह रहा है जो सेल्स है हमारी उसका क्या है, ये 45% है। तो 6,50,000 की सेल्स पे 45% निकालो, कितना अमाउंट आएगा, 2,92,500। आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा। अब आपको क्वेश्चंस चेक करना है कि कौन सी चीज कहाँ जाएगी। इनकम है तो क्रेडिट में ले जाओ, एक्सपेंसेस है तो डेबिट साइड में। तो सबसे पहले देखो क्या दे रखा है, सैलरी एंड वेजेस, ये क्या है हमारा खर्चा। सैलरी हमेशा दी जाती है, ध्यान रखना। आप जो Accounts बना रहे हो वो प्रोप्राइटर की बुक में बना रहे हो, ना कि एम्प्लॉय की।
तो सैलरी एंड वेजेस, बहुत से बच्चे क्या करते हैं, गलती करते हैं, वो सोचते हैं सैलरी मिलती है, सैलरी कभी मिलती नहीं है, सैलरी दी जाती है। आपके फादर जॉब कर रहे हैं, उन्हें सैलरी मिलती है, लेकिन Accounts आपके पापा के नहीं बन रहे हैं, कंपनी के बन रहे हैं। तो कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं तो कंपनी क्या करती है, सैलरी देती है, तो कंपनी के लिए क्या है वो खर्चा, एक्सपेंसेस। सेकंड देखिए, कमीशन क्या दिया है, पेड। सैलरी कितना दिया है, थर्टी थाउजेंड।
Thousand.
अच्छा, उसके, उसके अगेंस्ट नीचे बताओ क्या है फिर अगला, कमीशन पेड।
Commission paid.
तो सी कमीशन पेड कितने का है,
Two thousand.
टू थाउजेंड का। Next
Postage and courier.
Postage, postage expenses कितना है,
पंद्रह सौ।
पंद्रह सौ। नेक्स्ट
इंश्योरेंस।
इंश्योरेंस
हजार।
तीन हजार, ये भी खर्चा है। अगला
इंटरेस्ट पेड।
इंटरेस्ट पेड, अगर क्वेश्चन में खाली इंटरेस्ट लिखा है तो भी खर्चा ही मानना है, जब तक उसके आगे रिसीव ना लिखा जाए तब तक उसे इनकम नहीं माननी। इंटरेस्ट पेड कितने का है, चलिए next
चार हजार। कैरिज अपवर्ड।
carriage outward,
पाँच हजार।
next advertisement,
एडवर्टीजिंग। दस हजार।
next,
डिस्काउंट अलाउड। अट्ठारह हजार।
next.
Rent rent received.
अच्छा रेंट रिसीव हो रहा है तो ये क्रेडिट साइड में आएगा क्योंकि ये इनकम है,
सत्रह हजार।
सत्रह हजार। नेक्स्ट
इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट।
ये इनकम है हमारी, क्रेडिट साइड में आएगा। इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट कितने का है,
पंद्रह हजार।
पंद्रह हजार।
बैड डेट्स।
बैड डेब्ट्स, ये लॉस है हमारा, बैड डेब्ट्स कितने का है, दो हजार।
नौ हजार।
इसके बाद नाइन थाउजेंड, कोई बात नहीं, नाइन थाउजेंड बताओ आगे
सर नाइन थाउजेंड। ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस।
कितने का है, नौ सौ पचास।
नौ सौ पचास।
और कुछ
हाँ सर।
क्रेडिट साइड का टोटल करो और डेबिट साइड का शायद इसमें क्वेश्चन में नेट प्रॉफिट दिया हुआ है तो नेट प्रॉफिट ही आएगा। टोटल बताओ कितना आ रहा है, कितना आया इसका?
Three lakh twenty.
Three lakh twenty four thousand five hundred, ये भी three lakh twenty four thousand five hundred हो जाएगा। इसका टोटल माइनस करोगे थ्री लाख ट्वेंटी फोर में से, तो ये रिमेनिंग जो आएगा वो आएगा नेट प्रॉफिट
दो इकतालीस।
two four one zero five zero. समझ में आ गया? अब इसी के बेस पे आपके लिए होमवर्क है क्वेश्चन नंबर टेन और ट्वेल्व TS Grewal के। जो बच्चे TS Grewal को यूज कर रहे हैं दो क्वेश्चन खुद भी करें। अगर कोई क्वेश्चन में प्रॉब्लम्स आती है तो आप मुझे जरूर बताएं, कमेंट सेक्शन में लिखें। और बेटा वीडियो देखते हो तो ना एक छोटा सा लाइक जरूर दबाया करो, कमेंट कर दिया करो, अच्छी बात है। इसी तरह समझ लो कि आप मेरे को मेरी फीस दे रहे हैं, एक लाइक और कमेंट में आपके पैसे नहीं लगेंगे, लेकिन एक मोटिवेशन मिलता है ताकि आपको एक अच्छी अच्छी वीडियो और बना के दी जा सके। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, बलून सर के नाम से बहुत सारे शॉर्ट्स हैं, और आप मुझे मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं सोशल मीडिया से के साथ भी। इंस्टाग्राम तो वैसे भी चलाते ही हो आप लोग। और थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all.